हेलो दोस्तों, आपका मेरे चैनल में एक बार फिर से वेलकम है और आज है दिसंबर की आठ तारीख और दिसंबर का महीना शुरू हो गया है। जैसे आप सभी को पता है कि ठंड है बहुत ज़्यादा अभी आने लग जाएगी, बढ़ने लग जाएगी, उसमें आप कौन से पौधे लगा सकते हो उनके बारे में हम बात करेंगे। तो दोस्तों ये वीडियो एंड तक देखिएगा, आपको सभी पौधों के बारे में जानकारी मिलेगी। सबसे पहले दोस्तों जो हमारे पास प्लांट है इसका नाम है थनबर्गिया। ये एक तरह की दोस्तों बेल रहती है, इसको मैंने पहली बार लगाया है और इसके जो फूल हैं इतने ज़्यादा खिलते हैं, जैसे आप अभी भी देख सकते हो इसके ऊपर फूल हैं। इसको मैंने सेमी शेड एरिया में भी रखा हुआ है और एक पौधा मैंने धूप में रखा हुआ है। दोनों में मुझे कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं लगा है, दोनों में फ्लावरिंग है इसकी बहुत बढ़िया आती है। इसको अगर आप सपोर्ट देंगे देने देंगे, जैसे कोई स्टिक है आपके पास या फिर कोई भी चीज़ है उसके साथ ज़्यादा बढ़िया रहेगा, क्योंकि अपने आप को अच्छे तरीके से उस पर बाइंड कर लेगी और बहुत बढ़िया तरीके से फूल देगी। तो इसको भी आप लगाइए, इसको थनबर्गिया के नाम से जाना जाता है। और दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है इसका नाम है Petunia. Petunia बहुत ही ईजी ग्रोइंग प्लांट है और सबसे ज़्यादा पॉपुलर प्लांट है इंडिया में। दोस्तों इसमें बहुत सारे जो कलर्स आ जाते हैं, जैसे आप देखेंगे इसमें जो वैरायटीज़ हैं आपको ढेरों सारी मिल जाएगी। अगर आप 10 पौधे लेकर आओगे, 10 पौधों के अलग अलग कलर्स भी आपको नर्सरी से मिल सकते हैं। और इसमें दोस्तों एक चीज़ रहती है जो आपको याद रखनी है, वो है पिंचिंग। जब भी मैं वीडियो बनाता हूँ ये मैं चीज़ हमेशा बता रहा हूँ, क्योंकि इसके साथ ही दोस्तों आपके Petunia के फूल हैं वो रुक जाते हैं, क्योंकि इनका जो पौधा है बीज बहुत जल्दी बनाता है, इसको तोड़ते रहें। यह है दोस्तों Dahlia के पौधे, ये भी बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से फूल देते हैं अगर आप इसको सर्दियों में लगाना चाहें। जैसे हमारे यहाँ पे इसको Dahlia बोला जाता है, दूसरे अगर आप देशों में देखेंगे इसको इंडियन Dahlia के नाम से जाना जाता है। तो इसके फूल दोस्तों बहुत बड़े-बड़े होते हैं और इनको आप कटिंग से, सैपलिंग से लगा सकते हो। इसके बीज ज़्यादातर नहीं इतने ज़्यादा बनते हमारे टेम्परेचर में, इसके लिए इसके पौधे ही या पौध ही आप खरीद कर लेकर आएँ। अभी के मौसम में आपको दस रुपये के हिसाब से पौध मिल जाती है, उसको आप लगाएँ और मस्टर्ड केक का दस दिनों में एक बार आप फर्टिलाइज़र देंगे, ये बहुत अच्छे से फूल देंगे। और दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है इसका नाम है गजेनिया। गजेनिया में भी दोस्तों फ्लावरिंग बहुत अच्छी होती है, आप देख सकते हो जो ये वाला पौधा है ये हमारा बढ़ रहा है अभी। इसमें दोस्तों आपको फूलों के जो रंग होते हैं वो बहुत ज़्यादा डार्क मिलते हैं, जैसे इसके फूल भी बड़े होते हैं जो डवार्फ वैरायटी होती है। और जब भी आप इसका पौधा लगाते हो याद रखेंगे धीरे धीरे से ग्रोथ शुरू करता है। जब आप शुरू से सैपलिंग लगाओगे ये कम से कम एक डेढ़ महीना ले लेता है फूल निकालने के लिए, पर एक बार ये लग गया तब ये बहुत फूल निकालता है। और रोज़ के रोज़ जब अच्छे से धूप निकलेगी तभी इसके फूल ओपन होते हैं, मतलब इसके जो फूल हैं खिलते हैं। और साथ के साथ ये एक तरह का परमानेंट प्लांट है, सारा साल आपके घर में चल सकता है। और दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है ये है मैरीगोल्ड। मैरीगोल्ड दोस्तों सभी का मनपसंद पौधा रहता है, गेंदे का पौधा और गिलहरियों का भी। गिलहरियों से मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ, हमारे यहाँ पे रोज़ के रोज़ ये जो गेंदे के पौधे हो गए, पेंसी के पौधे, इनके फूल खाती रहती हैं। पर अभी दोस्तों देख सकते हैं इस पर अभी इनकी मेहरबानी से फूल आए हुए हैं थोड़े बहुत, जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। और बहुत बढ़िया तरीके से ये ग्रो होते हैं। जो मैरीगोल्ड के प्लांट है आप ज़रूर लगाएं, इनके साथ जो पॉलिनेटर्स हैं, इंसेक्ट वगैरह जो पॉलिनेशन के लिए हेल्प करते हैं वो आते हैं। और ये ज़्यादातर सर्दियों में लगाए जाते हैं, हालांकि गर्मियों की वैरायटीज़ होती हैं पर वो छोटे फूलों वाली होती हैं। अभी के लिए बड़े-बड़े फूलों वाले आपके पास पौधे आप नर्सरी से ले सकते हो। ये दोस्तों फ्रेंच मैरीगोल्ड है, इसकी वैरायटी में भी देख सकते हो कलियाँ कितनी ज़्यादा आई हैं, पर फूल सिर्फ दो ही हैं, वही गिलहरियों के कारण। और दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है इसका नाम है क्राइजेंथेमम। ये गुलदाउदी के नाम से भी जाना जाता है, बहुत पॉपुलर प्लांट है। इस बार मैंने दोस्तों इसके दो चार कलर ऐड किए हैं और अभी मैं सोच रहा हूँ कि नेक्स्ट ईयर इसके अच्छे तरीके से एक इसका कलेक्शन बनाऊंगा और साथ के साथ आपको दिखाऊंगा भी। इस बार मैंने देखा है कि इसके जो फूल हैं सबसे ज़्यादा बढ़िया रहते हैं, एक महीना अच्छे से टिकते हैं, ना ही कोई इसको ज़्यादा केयर की ज़रूरत होती है। सिंपल आठ इंच के गमले में आपने लगाना है। और मैंने खुद ब खुद दो चार पौधों को अभी तैयार किया था गार्डन में, तो मुझे इतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आई है। तो इनके फूल भी बहुत ज़्यादा समय के लिए रख टिकते हैं। तो इनको सिर्फ एक चीज़ का चाहिए जो है सनलाइट। अगर आप इसको पूरी धूप में रखोगे तभी ये अच्छे से बढ़ेगा। रेगुलर एनपीके का स्प्रे फूल आने से पहले आप करते रहें, जब फूल आ जाएँ तो आपको कोई फर्टिलाइज़र देने की ज़रूरत नहीं है। और दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है इसका नाम है Dog flower. ये दोस्तों मैं नर्सरी से पौधे लेकर आया था क्योंकि मुझे मेरे सैपलिंग्स भी बने हुए हैं, पर इनमें जो अलग अलग कलर्स मैं पहचान कर लेकर आया था और एक दो इन्होंने फूल दिए हैं। उसके बाद ये जो है बुशी होने, जो आप देख सकते हो इन्होंने सभी ने अपनी वेजिटेटिव ग्रोथ ज़्यादा की है, जो बहुत बढ़िया बात है क्योंकि अभी इस पर फूल खिलेंगे तो बहुत ज़्यादा आएंगे। सिर्फ वही फूल पहले खिलते रहते, वो बीज बनाते तो वहीं पर ही पौधे की ग्रोथ रुकी रह, रह जाती है, जिसके कारण पौधा अच्छे से बढ़ नहीं पाता। अभी देख सकते हो आठ इंच का गमला फुली कवर कर लिया है। और दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है यह है हमारा मॉर्निंग ग्लोरी। मॉर्निंग ग्लोरी भी दोस्तों काफ़ी लोगों को लगता है कि ये एक तरह का पौधा है जो गर्मियों में ग्रो किया जाता है, पर सर्दियों में भी दोस्तों इसकी ग्रोथ होती है। सिर्फ जैसे मैं नॉर्थ इंडिया में रहता हूँ, पंजाब साइड या दिल्ली साइड जैसे बहुत ज़्यादा ठंड हो जाती है जनवरी में या दिसंबर के लास्ट दिनों में, तब उस वक्त इसको थोड़ा सा बचा के रखना पड़ेगा। और दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है इसका नाम है वर्बीना। वर्बीना में भी बहुत अच्छे फूल आते हैं, जैसे आप देख सकते हो इसमें कलर्स भी बहुत सारे मिल जाते हैं। मैं पौधे तो लेकर आया था पर इसमें कलर सेम सेम आ गए हैं, पर फिर भी हैंगिंग बास्केट के लिए ये आइडियल प्लांट माना जाता है। सिर्फ बीस रुपये के हिसाब से आपको ये प्लांट नर्सरी से मिल जाएगा। और दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है इसका नाम है इम्पेशंस। इम्पेशंस दोस्तों एक तरह का सेमी शेड फ्लावरिंग प्लांट है। इसकी मिट्टी का मुझे इतना ज़्यादा समझ में नहीं आया था लास्ट ईयर। इस बार मैंने इसको शेड में रखा और मिट्टी मैंने नॉर्मल रखी है, कोई खाद वगैरह मैंने नहीं डाली है। उसके साथ मुझे इसकी ग्रोथ बढ़िया लग रही है। और सिंपली मैं क्या करता हूँ, एनपीके का स्प्रे इस पर करता हूँ पंद्रह दिनों बाद। अभी भी मैंने छोड़ दिया है क्योंकि इस पर फूल आने लग गए हैं। तो मस्टर्ड केक का फर्टिलाइज़र भी इनको पसंद है, आप वो देख के देख सकते हो। पर याद रखिए इनको फंगस भी जल्दी लगती है, इसलिए गुड़ाई कर दीजिए साथ के साथ अगर आप कोई भी फर्टिलाइज़र लिक्विड डालते हो इसमें। और दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है यह है बेगोनिया। ये ऊपर क्राइसेंथेमम के फूल हैं और नीचे आप देख सकते हो बेगोनिया का जो पौधा अभी खिलना शुरू हुआ है। इस पर इसकी ग्रोथ थोड़ी सी कम है क्योंकि मैंने इसको ज़्यादा ही धूप में रख दिया था। वैसे ये धूप में इतनी प्रॉब्लम नहीं होती है इसको। जहाँ पे मैंने रखा था वहाँ पे बढ़िया तरीके से एयर सर्कुलेशन नहीं थी। तो हमेशा जब भी कोई पौधे लगाते हो बेगोनिया के या कोई भी, उनको अच्छी जगह पे रखें जहाँ पे धूप आए और साथ के साथ इनकी वाटरिंग भी आपको मेंटेन करनी पड़ेगी। ये भी बहुत बढ़िया पौधा है।
और दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है इसका नाम है हाइबिस्कस। हाइबिस्कस भी दोस्तों एक तरह का परमानेंट प्लांट है और इसकी वैरायटीज़ आपको बहुत सारी मिल जाएंगी। पुणे जो पुणे से आते हैं जो पौधे उनमें बहुत सारी वैरायटीज़ रहती हैं। ये सिर्फ आपको पहचानने पड़ेंगे, अगर आप नर्सरी में जाएंगे तो एक एक पौधे को देखकर ही आपको पता लगेगा कौन सा पौधा कौन से रंग का है। तो मैंने भी ऐसे ही पौधों में रंग निकाले हैं। सभी कलर्स दोस्तों जो हम ऑनलाइन देखते हैं लेने के लिए वो लोकली भी मिल जाते हैं। अगर आप अच्छे से देखें, कोई बढ़िया नर्सरी में जाएंगे जहाँ पे कलेक्शन होता है तो ये सभी पौधे आप अभी भी लगा सकते हैं। सर्दियों में ये फूल बहुत अच्छे देते हैं। तो यही दोस्तों कुछ पौधे थे। और भी बहुत सारे प्लांट्स हैं जो मैंने सीडलिंग्स जैसे सीड से लगाए हैं, सीडलिंग्स हैं अभी, तो अभी उन पे फूल नहीं आए हैं, थोड़े बहुत जो फ्लावरिंग अभी होनी बाकी है तो उसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा। पर आप अभी जो लगा सकते हो ये कुछ पौधे हैं। I hope आपको ये प्लांट्स पसंद आए होंगे। जो भी आपका मन करता है आप नर्सरी में जाएं, परचेज़ करके लेकर आएँ और अच्छे से देखभाल करके उसको लगाएं तो सभी पौधे बहुत बढ़िया लगेंगे। Thank you for watching. आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट में बताइएगा जरूर आपको कौन सा पौधा सबसे बढ़िया लगा हमारे गार्डन में। Thank you.